आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत ही हेल्दी पराठे की Recipe लेकर आई हूँ। ये है mix veg paratha, जो बहुत अच्छा लगता है खाने में और काफ़ी ईजिली बन के तैयार हो जाता है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Deeba's kitchen. Paratha बनाने के लिए आप अपने पसंद की कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक बड़ा प्याज लिया जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। छः से सात लहसुन की कलियाँ ली हैं। टू टीस्पून Hari mirch ka paste लिया है। 150 ग्राम Paneer लिया है जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। Dhaniya patti लिया है। Simla mirch लिया है ½ cup. 1 cup मैंने Gajar लिया है, इसे मैंने बारीक कट कर लिया है। ये मैंने बीन्स लिया है 1 cup, इसे भी मैंने बारीक कट कर लिया है। और ये मैंने Gobi लिया है 1½ 1.5 cup, इसे मैंने ग्रेट कर लिया था। हम इसे बहुत ही कम ऑयल में कुक करेंगे। तो मैंने यहाँ पे one and half table spoon refine oil लिया है। फिर मैंने इसमें हाफ टी स्पून ज़ीरा डाला है। साथ में इसमें लहसुन डाल दिया था जो बारीक कट करके रखा था। लहसुन को हल्का सा हम गोल्डन ब्राउन होने तक कुक करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का हल्का जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे। इसको भी हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक सौटे करें। अब हम इसके अंदर Gajar और कैप्सिकम जो हमने कट करके रखा था वो डाल देंगे और साथ में बीन्स भी डाल देंगे। इसे डाल के आप दो मिनट के लिए और इसे अच्छे से सौटे करें ताकि जो ये Gajar और Simla mirch है वो थोड़ा सा कुक हो जाए। बहुत ज़्यादा हमें इसे कुक नहीं करना है, हल्का सा ही हम इसे कुक करेंगे। अब हम इसमें Gobi ऐड करेंगे और साथ में Hari mirch ka paste ऐड करेंगे। Hari mirch की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग, पर मैं इसे थोड़ा सा चटपटा बना रही हूँ। इसे डाल के अच्छे से मिक्स करें और इसे दो से तीन मिनट के लिए कुक करें। उसके बाद लास्ट में इसमें Paneer डालें और कुछ मसाले ऐड करूँगी मैं। वन फोर टी स्पून Garam masala, one four teaspoon Jeera powder, half teaspoon Lal mirch ka powder, one teaspoon नमक या टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ऐड करें, वन टीस्पून चाट मसाला। इन सारी चीज़ों को डाल के आप अच्छे से मिक्स करें और इसे बिल्कुल तेज़ आंच पे तब तक कुक करें जब तक कि इसके अंदर का जो मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। लगभग पाँच से छः मिनट मैंने इसे कुक किया है। लास्ट में मैंने इसके ऊपर Dhaniya patti डाल के अच्छे से मिक्स करके गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। फिर इसे एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए रख दिया है। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक मैं यहाँ पे आटा गूंद के तैयार कर लिया था। तो आटे में मैंने सिर्फ नमक और पानी डाल के इसे गूंद लिया था। अब एक छोटा सा लोई बनाया, उसमें फिर आप पराठे की स्टफिंग भरे और पराठे को बेल लें। ये बहुत आराम से बेला जाता है, काफ़ी ईज़िली। अब पराठे को अच्छे से सेक लीजिए। तो पराठे को मैंने पहले अच्छे से दोनों साइड से सेक लिया है। उसके बाद मैंने इसके ऊपर ऑयल लगाया है और इसे अच्छे से गोल्डन और क्रिस्पी होने तक सेक लिया है। तो paratha बनके तैयार है। आइए अब इसे सर्व करते हैं। तो आप इसे दही और अचार के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। आप इसे एक बार ट्राई करेंगे ना, बार बार इसका डिमांड आएगा कि आप इस Recipe को बनाएं। और ये कितना हेल्दी है, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगा। तो आप इस Recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसी तरह की हेल्दी और क्विक एंड ईजी रेसिपीज़ के लिए आप मुझे फॉलो करें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।